यह दिया आपकी एक्सपेक्टेड डिलिवरी डेट पास में आ गई है और आप डिलिवर होने जा रही है तो आपके दिमाग में थोड़ा सा एक सवाल आ रहा होगा कि मुझे ऑस्पटल जाते वक्त क्या-क्या साथ में लेके जाना होगा तो मैं डॉक्टर सुशिला सैने क्या प्रुवाइड होने वाला है जन्रली हमारे होस्पटल में जैसे हम लोग पेशेंट के ड्रेस है यूनिफॉर्म है बेबी का यूनिफॉर्म है और बाकी डिस्पोजबल चीज़े अवेलेबल करा देते हैं तो ऐसे स्थिती में आपको होस्पटल के आते वक्त आपको क चेंज करना चाहते हैं तो आप अपना साफ गाउन लेके आ सकती है बाट जन्रली होस्पटल वाले पेशेंट के लिए अपनी ड्रेस प्रुवाइड कराते हैं और बाहर की यूनिफॉर्म लेके आने के जरूरत आपको नहीं होती है और बच्चे के लिए जरूर आप अच् चमच के जरूरत पड़ती है जनरली होस्पडल से डिस्पोजबल चीज़े प्रोवाइड की जाती है बट यदि आप चाहते हैं कि आपके घर से आपको अपना स्पैसिफिक कटोरिया चमच लेके आना चाहते हैं तो डेफिनिटल आप लेके आ सकते हैं और अपने परसनल के दिनिटल नहाना भी होता है और अपने पर्सनल हाइजीन को मिंटें करने के लिए पैट्स और एक गाउन साफ अंडर वीर मैटरनेटीव पैड्स आप लेके आ सकते हैं और मैटरनेटीव ब्रा भी आप लेके आईए जिससे कि आपको बच्चे को फीड कराने में तकलीफ न बच्चे के लिए पर्सनल हाईजीन करने के लिए आप साबुन और साबुन और थे लिए बैस करने के लिए आप युजकend siya बच्चे के लिए आप सौफ्ट गरम कपड़े लेके आसकती है इससे की आप बच्चे को ठंद से बचा सब से अब किसकीकों सोनगराफिवाइज अपने सांपने पार्ट समय हैं तो आपको करो सोनगराफिक को यह रहा नहीं ब्सक्राइए の सूर याद जरूर नहीं है हर चीज़ डॉक्टर याद रख पाए तो ऐसे तरह में आपकी जांचे इन्वेस्टिगेशन और रिपोर्ट्स अगर साथ में होती है तो डॉक्टर आपका प्रॉपर ट्रीक्मेंट कर पाते हैं और कोई चीज़ मिस नहीं होती है इसलिए अपने कागस डॉक्यमेंट्स लान अपने प्रॉपर ट्रीकमेंट्स आपका है झाल झाल